जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आज की इस महत्वपूर्ण क्लास में, जिसमें हम चर्चा करने जा रहे हैं INTERSTATERELATIONS के बारे में। साथियों, आपने इससे पहले इंटरनेशनल रिलेशंस को सुना होगा, जिन्हें हम अंतर्राष्ट्रीय संबंध के नाम से भी जानते हैं। ये इंटरनेशनल रिलेशंस के बारे में आज हम चर्चा नहीं कर रहे हैं, बल्कि आज हम चर्चा कर रहे हैं INTERSTATERELATION, अंतर्राज्यीय संबंध। उदाहरण के तौर पर आप लोगों ने सुना होगा भारत और पाकिस्तान के रिलेशंस, भारत और अमेरिका के रिलेशंस, भारत और रसिया के रिलेशंस। ये सारे रिलेशंस की जब हम चर्चा कर रहे होते हैं तो हम इंटरनेशनल लेवल पे कर रहे होते हैं, उन्हें हम इंटरनेशनल रिलेशंस के नाम से जानते हैं। वहीं अगर हम बात करते हैं INTERSTATERELATIONS के बारे में तो वो जो होते हैं आपके अंतर्राज्यीय संबंध। उदाहरण के तौर पर अगर हम बात करना चाहें तो दिल्ली और उत्तर प्रदेश के कैसे संबंध हैं, वो आएंगे आपके INTERSTATERELATIONS में। केरला और तमिलनाडु के कैसे संबंध हैं, वो आएंगे आपके INTERSTATERELATIONS में। अगर हम वहीं पे बात करना चाहें कि तमिलनाडु और कर्नाटका के कैसे संबंध हैं तो वो आएंगे INTERSTATERELATIONS के अंदर। तो साथियों, जब हमारे देश में राज्यों के बीच में विवाद बढ़ने लगा, चाहे वो वाटर डिस्प्यूट हो, चाहे वो ट्रेड एंड कॉमर्स के बीच में डिस्प्यूट रहा हो किसी भी अंतर्राज्यीय संबंध के तौर पर, है ना, चाहे वो वाटर डिस्प्यूट रहा हो, कावेरी कृष्णा नदी का पानी के बीच में डिस्प्यूट रहा हो, पंजाब की जल संधि रही हो, पंजाब और हरियाणा के बीच में डिस्प्यूट रहा हो, तो देश के लोगों को, संविधान निर्माताओं को लगा कि कहीं ना कहीं हमें एक ऐसी बॉडी, ऐसी काउंसिल बनानी चाहिए जो कि रेगुलेट करे। देश की संसद को लगा कि एक हमें ऐसी काउंसिल बनानी चाहिए जो कि INTERSTATERELATIONS को थोड़ा सा अच्छे से डील कर सके और उनके बीच में जो भी मन मुटाव हैं उन मन मुटाव को ख़त्म किया जा सके। तो इसी दिशा में कदम बढ़ाते हुए संसद ने एक आर्टिकल पेश किया जो कि करता है Article263, जिसके तहत हमारी INTERSTATECOUNCIL का फॉर्मेशन होता है। Article 263, सॉरी Article243 नहीं, आर्टिकल नंबर 263 बनाया गया और जिसके तहत हमारी INTERSTATECOUNCIL एक बॉडी जिसका फॉर्मेशन हुआ और एक बन के तैयार हुई। इसका काम सिर्फ यही था कि सेंटर स्टेट, केंद्र और राज्य के संबंधों को किस प्रकार से मीठा किया जा सकता है, किस प्रकार से उनमें परिवर्तन लाए जा सकते हैं, या फिर इंटर स्टेट कोऑर्डिनेशन को किस तरीके से बेहतर किया जा सकता है और उनमें एक कॉरपोरेशन की भावना को लाया जा सकता है। उदाहरण के तौर पर अभी आप देखेंगे कि दिल्ली गवर्नमेंट जो है लगातार आए प्रतिदिन सेंटर के ऊपर आरोप लगाती रहती है कि सेंटर हमें ये प्रोवाइड नहीं कर रहा है, सेंटर हमारे साथ कोऑर्डिनेट नहीं कर रहा है, या कई बार सेंटर जो होता है किसी दूसरे स्टेट पर आरोप लगाता रहता है। तो इस तरह की कमियां जो निकल कर आती हैं हमारे देशों, देश में, उन देश, देश के सामने ये सारी कमियां ना निकल के आ सके, इसीलिए एक ऐसी बॉडी का, ऐसी काउंसिल का गठन किया गया साल 1990 के अंदर। साल 1990 के अंदर ये प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के तहत ये काउंसिल का फॉर्मेशन किया जाता है। लेकिन फिर क्या होता है, इसके फंक्शंस की अगर हम बात करें तो इसका फंक्शन सिर्फ और सिर्फ इतना ही है कि देश में जो भी किसी राज्य के साथ में कोई भी डिस्प्यूट है तो उन डिस्प्यूट्स को एडवाइस दे सकें। उदाहरण के तौर पर अगर हम बात करें, जैसे कृष्णा वाटर डिस्प्यूट रहता है आपका महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, इन तीन राज्यों के बीच में डिस्प्यूट रहता है। तो ये काउंसिल का काम ये होता है कि ये तीनों ही स्टेट को एडवाइस दे सकती है कि आप किस तरीके से इन चीज़ों को आप मैनेज कर सकते हैं। या उदाहरण के तौर पर अगर हम कोई दूसरा एग्जांपल लेना चाहें कि जैसे कर्नाटक और केरला के अंदर कोई जैसे विवादास्पद है, कोई मुद्दा है, जैसे केरल और तमिलनाडु के बीच में फॉरेस्ट का कोई भी चल रहा है इशू, लैंड मैपिंग वो लोग अभी कर रहे हैं, तो वहाँ पे अगर कोई मुद्दा निकल के आता है तो उन मुद्दों को सही से सही किया जा सके, इन्वेस्टिगेट किया जा सके, उन सब्जेक्ट्स को डिस्कस करके, बातचीत करके उन सब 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 चीज़ों का समाधान निकाला जा सके। इसलिए ही हमने INTERSTATECOUNCIL बॉडी का गठन हुआ। अभी दरअसल साथियों, इसके चेयरमैन के बारे में अगर हम बात करते हैं तो Prime Minister जो होते हैं इसके चेयरमैन होते हैं इस काउंसिल के, और इसके साथ जितने भी स्टेट्स के सीएम्स हैं उन सभी स्टेट्स के सीएम इस काउंसिल के मेंबर होते हैं और यूनियन टेरिटरीज़ के भी सीएम। और इसमें क्या होता है, पहले जो थे, पहला जो प्रावधान था वो पाँच मेंबर्स का था, किंतु अब क्या है, six members of cabinet rank also nominated by the Prime Minister, जो कि इस काउंसिल के अंदर इस बैठक में पार्टिसिपेट करते हैं। न्यू रिकॉन्स्टिट्यूशन से इसने क्या किया है, जब इसमें अमेंडमेंट किया गया इस काउंसिल के तहत, तो इसमें इनकी जो संख्या है उसको बढ़ाकर दस कर दिया गया है कि अब दस कैबिनेट रैंक के मेंबर्स जो होते हैं इस काउंसिल की मीटिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ये बॉडी साल उन्नीस सौ नब्बे में बनकर आई थी। अब ये दरअसल न्यूज़ में क्यों रहा था टॉपिक, तो इसमें न्यूज़ में रहने का तात्पर्य यही था कि तमिलनाडु के मुख्यमंत्री, जिन्हें आप जानते हैं भली भांति, Mkstalin साहब, हमने इनकी तस्वीर थंबनेल में लगा रखी है, तो आप जरा इनके बारे में जानिए। इन्होंने एक लेटर लिखा था, एक चिट्ठी लिखी थी प्रधानमंत्री के लिए, और इसमें इन्होंने कहा था कि इस काउंसिल का फॉर्मेशन नाइनटीन नाइन्टी में हुआ था, तब से ये काउंसिल सिर्फ और सिर्फ ग्यारह बार मिली है या ग्यारह बार इसने अपनी बैठक करी है। लेकिन अगर हम इसको फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग ईयर वाइज देखें तो इसको आज बत्तीस सालों से ज़्यादा का समय हो चुका है फॉर्म किए हुए, और बत्तीस सालों के अंदर मात्र ग्यारह टाइम ही ये काउंसिल बैठी है और आमने सामने लोगों ने बातचीत की है, सारे स्टेट्स आके एक स्टेज, सेम स्टेज को शेयर करते हुए सारे लोगों ने बातचीत नहीं की है। इन्होंने ये भी मुद्दा उठाया कि इस काउंसिल की रेगुलर मीटिंग्स नहीं हो पा रही हैं, जिस वजह से स्टेट्स के बीच में INTERSTATE डिस्प्यूट्स को ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं आजकल। पिछले लास्ट सिक्स इयर्स के बारे में अगर हम इन्होंने डेटा कोट किया, उन्होंने कहा कि पिछले छः सालों के अंदर बॉडी जो है सिर्फ और सिर्फ एक बार मिली है। दो हज़ार सोलह में लास्ट मीटिंग हुई थी इसकी। और प्रोसीजर ये कहता है, इसका जो प्रोसीजर है, जब संविधान में इसको लाया गया था हमारे इस एक बॉडी का फॉर्मेशन किया गया था तो उस समय ऐसा लिखा गया था कि ये बॉडी साल में तीन बार मिल रही होगी, लेकिन इसकी पालना नहीं हो पा रही है, इसीलिए उन्होंने ये लेटर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पर लिखा था। अब हम इसके बेनिफिट्स के बारे में जानते हैं कि यदि ये बॉडी तीन बार मिलती है या लगातार ये डिस्कशन करती है तो ये किस तरीके से राज्यों को और सेंटर STATE RELATIONS को इम्प्रूव करने में सहायता प्रदान करेगा। जैसे इसके कई सारे बेनिफिट्स हैं। लॉ एंड ऑर्डर इम्प्रूव होगा। लॉ एंड ऑर्डर का इम्प्रूव होने से तात्पर्य यही है, जैसे सपोज़ कीजिए अगर कोई क्रिमिनल है, हरियाणा से बिलोंग करता है और वो मर्डर करके आ गया है पंजाब के अंदर या दिल्ली के अंदर आ चुका है, तो अगर ये INTERSTATECOUNCIL मिलती रहेगी तो जो हरियाणा गवर्नमेंट है और दिल्ली गवर्नमेंट है या दिल्ली गवर्नमेंट और हरियाणा गवर्नमेंट की जो पुलिस है वो थोड़ा बेटर से कोऑर्डिनेट कर पाएगी। जैसे दिल्ली गवर्नमेंट की कोई पुलिस नहीं है, वो किस में आ जाती है, सेंटर के अंदर आती है वो पुलिस। तो हरियाणा और दिल्ली गवर्नमेंट के साथ अगर कोऑर्डिनेशन रहा होगा तो वो हरियाणा का जो क्रिमिनल है वो अगर दिल्ली में आके शिफ्ट हुआ है तो उसे पुलिस के तहत पकड़ा जा सकता है। तो इसलिए law and murder, law and order को मेंटेन करने में काफ़ी ज़्यादा अहम भूमिका मिल सकती है। जैसे कि अगर हम दूसरे मुद्दे पर बात करें पब्लिक हेल्थ, जैसे कि अभी कोविड से हम लोग अभी निकल के आए हुए हैं, 2020 में कोविड बुरी तरीके से अफेक्ट किया था हमारे देश को, बल्कि पूरे ग्लोबली इसने अफेक्ट किया था। तो हमने क्या किया था, अपने बॉर्डर्स को बंद कर दिया था, फ़्लाइट्स को बंद कर दिया था। तो पब्लिक हेल्थ के डोमेन में जैसे हम बात कर सकते हैं, जैसे किसी एक राज्य में कोई बीमारी फैल रही है, ठीक है, तो दूसरा स्टेट क्या करेगा कि वहाँ से कोऑर्डिनेट करेगा, है ना, कि हमारे दे हमारे राज्य के नागरिकों को ये सारी चीज़ें ना हो सके और उनसे सिम्पटम्स वगैरह मांगने की कोशिश करेगा। हालाँकि ये चीज़ होती है, लेकिन अगर ये चीज़ INTERSTATECOUNCIL की मीटिंग होगी तो वहाँ से संबंध जो होते हैं, कहते हैं ना कि जब हम लगातार बातचीत या लगातार कांटेक्ट में रहते हैं तो हमारे बीच की जो दूरियाँ होती हैं वो थोड़ी सी कम हो जाती हैं। तो उसी दूरियों को कम करने के लिए अगर ये लगातार मिलेंगे तो थोड़ा सा बेहतर काम हो सकता है। इसी फील्ड में अगर डिज़ास्टर मैनेजमेंट की फील्ड में अगर हम बात करें, जैसे आए दिन साइक्लोन्स आते रहते हैं, है ना, या फिर कोई तूफ़ान आता रहता है या अर्थक्वेक आ जाता है, तो हमारी टीम जो होती है N D R F, S D R F, वो सारी प्लेस की जाती है वहाँ पर। लेकिन अगर सपोज़ कीजिए कोई एक बाउंड्री पे आया हुआ है, जैसे केरला और तमिलनाडु की बाउंड्री जहाँ पे ख़त्म हो रही है तो वहाँ पर आया हुआ है, तो उस बाउंड्री वाले एरिया को दोनों स्टेट साथ में सॉल्व करें, ऐसा डिज़ास्टर मैनेजमेंट के साथ बेनिफिट रहता है। इकोनॉमिक प्लानिंग के तहत भी यही प्लानिंग कोशिश रहती है। तो ये सारे इसके बेनिफिट्स होते हैं। अगर ये लगातार मिल रहे होंगे तो ये सारे परिवर्तन हमको या हमारे दोनों दोनों राज्यों को या सेंटर स्टेट को देखने को मिल रहे होंगे। साथियों, अगर हम बात करें, जैसे हम पहले ही इसके बारे में चर्चा कर, कर चुके हैं कि न्यूज़ में क्यों था, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री MKstalin साहब ने लेटर लिखा था और ये कहा था कि साल में तीन बार इसकी मीटिंग होनी चाहिए। अगर हम इसके बारे में और बात करें कि तीन मीटिंग्स होंगी तो वही इसका वही है, national importance also tabled in the parliament, और क्या क्या हो सकता है, स्ट्रेंथन हो सकेंगे रिलेशंस, यही है। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा हो।